Iskcon young लोगों को साधु क्यों बना रहा है? साधकों, लोग यह आरोप करते हैं कि इस्कॉन जबरदस्ती young लोगों को साधु बना रहा है, पर मित्रों क्या यह सच है? क्या सच में इस्कॉन जबरदस्ती लोगों को साधु बना रहा है? आज इसी विषय पर बात करेंगे, तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, पूरे भारत में सनातन धर्म का प्रसार करना यह हमारा मिशन है। अगर आपको हमारे प्रयास अच्छे लगते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस कीजिए। मित्रों, सच कहा जाए तो iskcon young लोगों को साधु नहीं बना रहा है। अगर आप इस्कॉन पर स्टडी करेंगे तो आप देखेंगे कि इस्कॉन के भक्तजन बाहर जाते हैं और गीता बांटते हैं। उस गीता को पढ़कर ही लोग कृष्ण भक्त बन रहे हैं और फिर से सनातन धर्म की ओर आ रहे हैं। इस्कॉन कोई मिशनरी संस्था नहीं है। इस्कॉन सिर्फ भगवान श्री कृष्ण जी के टीचिंग्स को लोगों तक पहुंचा रहा है। इसी से प्रभावित होकर यूथ इस्कॉन ज्वाइन कर रहे हैं। आज के जमाने में हर कोई संभोग के विचारों से, नशा से, डिप्रेशन से, स्ट्रेस से, खुलेपन से और टॉक्सिक रिलेशन से परेशान है। जब भी young लोग गीता पढ़ते हैं तो उनको उसमें लाइफ नजर आता है। गीता में हर प्रॉब्लम का इलाज होने की वजह से लोग अपने प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए इस्कॉन का सहारा ले रहे हैं। अब क्योंकि इस्कॉन हिंदू लोगों को हिंदू बना के रख रहा है, इसलिए लोग इस संस्था से बहुत जलते हैं। इस्कॉन की गीता में कृष्ण के उपदेशों को सरल भाषा में देने की वजह से इस गीता को बहुत ज्यादा हेट मिलता है। लोगों को ऐसी गीता चाहिए जो उनको समझ ना आए, पर इस्कॉन की गीता आसानी से समझ आने की वजह से लोग इसे बहुत हेट करते हैं। पर इस्कॉन की तरफ young लोग ही क्यों ज्यादा आकर्षित होते हैं, यही लोगों का सवाल है। पर इस सवाल का जवाब बड़ा सिंपल है। हमारे यूथ में ही बहुत से पाप होते हैं। हमारी यूथ नशा करती है और जो नहीं करते उनको भी नशा जबरदस्ती कराती है। ऐसे नशा करना, लड़कीबाजी करना, नाइट पार्टी में नाचना, अफेयर्स, मैस्टरबेशन, पॉर्न वाचिंग, ऐसे हमारी यूथ गंदे काम करती है। आपको ये सुन के हैरानी होगी कि हमारे भारत में सबसे ज्यादा कॉन्डोम्स 15 से 25 साल के यूथ ही इस्तेमाल करते हैं। बड़े शहरों से लेकर छोटे शहरों के युवा इस चीज का इस्तेमाल करती है। वैलेंटाइंस डे के दिन सारे लॉज हमारे युवा ही बुक करती है। ऐसे हमारे युवा अश्लील और चरित्रहीन हैं। हमारे युवा हर तरह के पाप काम कर रही है, पर ये सब अच्छे लोगों को नहीं पसंद है। इसलिए जो अच्छे युवा हैं वो इस्कॉन का सहारा ले रही है। आप मानो या ना मानो, आज के युवा में बहुत नेगेटिविटी और खुलेपन है। आज के युवा में कुछ लोग सिर्फ मोबाइल नहीं दिलाने की वजह से अपने माँ बाप पर हाथ उठाते हैं। आज के युवा मोबाइल में पॉर्न देखना, मुंह से गंदी गालियां देना, हमेशा अफेयर्स करना, पॉकेट में कॉन्डम और सिगरेट लेकर घूमना और अच्छे लोगों पर रैगिंग करना, यही करती है। कितने ही यूथ रैगिंग की वजह से आत्महत्या कर लेते हैं। एक रिसर्च के अनुसार हमारे भारत में हर साल 75,000 यूथ आत्महत्या करके मरती है। तो ये बहुत भयानक दुनिया है युवाओं का, जो पेरेंट्स नहीं जानते। तो इसी भयानक दुनिया से बचने के लिए कुछ अच्छे युवा इस्कॉन ज्वाइन कर रही है और कृष्ण भक्ति कर रही है। मित्रों, इस्कॉन ज्वाइन करने का मतलब इस्कॉन में परमानेंटली रहना नहीं है। हमारे भारत में ऐसे लाखों युवा हैं जो Iskcon से दीक्षा लेती है पर पैसे कमाते हुए अपने घर में ही रहती है। ऐसे कितने ही Iskcon के भक्त हैं जो शादी करके अपने माँ बाप को संभालते हैं और घर में रहते हैं। ये है असली Iskcon को ज्वाइन करना। लोगों के जीवन से नेगेटिविटी और पाप कर्म को हटा रही है Iskcon. अब अगर कोई संस्था युवा को सही मार्ग पर ला रही है तो इसमें बुरा क्या है? Iskcon हिंदुओं को हिंदू बनाकर रख रही है तो इसमें Iskcon का क्या दोष है? भारत के माता-पिता अपने बच्चों को फॉरेन भेजना चाहते हैं, पर एक रिसर्च के अनुसार 80% ऐसे युवा जो फॉरेन में जाकर बसी है वो अपने माँ-बाप की केयर नहीं करते और उनको वृद्धाश्रम छोड़ देती है। पर वहीं भक्तजन शादी करके भी अपने माँ-बाप की सेवा कर रही है, क्योंकि भक्तों के पास संस्कार होते हैं। पर माँ-बाप को प्यार करने वाला बेटा नहीं चाहिए, उनको वृद्धाश्रम छोड़ने वाला बेटा चाहिए। क्योंकि लोग ही गलत हैं इसलिए वो धर्म से चलने वाले संस्था को गाली देते हैं। आप Iskcon को हेट करने से पहले प्लीज एक बार उस पर रिसर्च कर लें। मित्रों, Iskcon सिर्फ इतना ही नहीं कर रहा, Iskcon रोज 8,60,000 स्टूडेंट्स को रोज खाना पहुंचाता है। स्टीव जॉब जैसे लोग अभी अपने जमाने में Iskcon में फ्री में खाना खाने आते थे।
And I would walk the seven miles across town every Sunday night to get one good meal a week at the Hare Krishna temple. I loved it.
साधकों, Iskcon कुछ भी गलत नहीं कर रहा है, वो सिर्फ युवाओं को नई जिंदगी दे रहा है। 2019 में Iskcon ने 5000 ऐसे युवा जो ड्रग एडिक्ट थे और वे सुसाइड करने वाले थे, उनको बचाकर उनको कृष्ण भक्त बनाया है। अब वो स्टूडेंट्स 16 माला के साधक हैं। ऐसे ही कितने ही युवा जिनका जीवन नरक हो गया था लोगों की वजह से, ऐसे लोग Iskcon के नियमों को फॉलो कर रहे हैं और अपने घर में ही भक्ति कर रहे हैं। जिन युवा को संन्यास चाहिए सिर्फ वही Iskcon को घर छोड़ के ज्वाइन करते हैं, नहीं तो मेरे जैसे लाखों युवा घर बैठे-बैठे पढ़ाई पैसा कमाना करते हुए भक्ति कर रहे हैं। Iskcon से जुड़े हुए भक्ति युवा कभी भी नशा नहीं करते, मांसाहार नहीं करते, लड़कीबाजी नहीं करते, मास्टरबेशन नहीं करते, पॉर्न नहीं देखते, नाइट पार्टी में नहीं जाते, किसी को भी धोखा नहीं देते आदि। वे कोई बुरा काम नहीं करते, वे बस कृष्ण भक्ति करते हुए अपने पढ़ाई नौकरी कर रहे हैं। अब इतना अच्छा बदलाव Iskcon लेकर आ रहा है, पर कुछ लोगों को अच्छाई पसंद नहीं होती, इसलिए वो Iskcon का अपप्रचार करते हैं। Iskcon जितनी ग्रेट संस्था ना ही हिस्ट्री में थी और ना ही फ्यूचर में बनेगी। Iskcon ने मेरे जैसे लाखों लोगों के जीवन को बदला है। सच में Iskcon को दिल से सलाम है। I hope मित्रों आपको समझ आ गया होगा कि Iskcon से युवा क्यों जुड़ रही है। अगर video अच्छी लगी हो तो शेयर अवश्य कर दें। तो आज के लिए बस इतना ही। हरे कृष्ण। दोस्तों, हम हमेशा सनातन धर्म के बारे में ऐसे ही गुप्त ज्ञान हमेशा लाते रहते हैं। अगर आपको ये video अच्छा लगा हो तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसे लाइक कीजिए, आप इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार वालों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और थर्ड बात क्या है कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आपको ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट हमेशा इस चैनल से हमेशा मिलती रहेंगी। इसलिए आप क्या कीजिए, जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो stay blessed, stay awesome and go self made.